पाठ तेरह, sahsi bheem. पुराने समय की बात है। हस्तिनापुर में महाराज धृतराष्ट्र राज करते थे। उनके सौ पुत्र थे जो कौरव कहलाते थे। कौरवों में दुर्योधन सबसे बड़े थे। धृतराष्ट्र के छोटे भाई थे पांडु। पांडु के पाँच पुत्र थे युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेव। पांडु का पुत्र होने के कारण वे पांडव कहलाते थे। युधिष्ठिर पांडवों और कौरवों में सबसे बड़े थे। सभी राजकुमार साथ साथ खेलते और गुरु द्रोणाचार्य से शिक्षा प्राप्त करते थे। युधिष्ठिर से छोटे भीम खूब मोटे तगड़े और बलवान थे। खेल खेल में वे राजकुमारों को खूब तंग करते थे। वे कभी कभी चार पाँच राजकुमारों को लेकर पानी में कूद पड़ते और देर तक उन्हें पानी में डुबकी खिलाते। जब वे रोते चिल्लाते, तब भीम उन्हें अपनी पीठ पर बैठाकर पानी से बाहर निकल आते। यह भीम का खेल था। उनके मन में किसी के लिए कोई वैर भाव न था। दुर्योधन मन ही मन भीम से जलता था। जैसे जैसे भीम बड़े होते गए, वे और अधिक निडर तथा साहसी बन गए। गदा युद्ध में उनका सामना कोई विरला ही कर पाता था। कहते हैं कि भीम में दस हज़ार हाथियों का बल था। एक बार की बात है, दुर्योधन की ईर्ष्या और वैर के कारण पांडवों को अपनी माता कुंती के साथ जंगलों में रहना पड़ा। घूमते घूमते वे लोग एक गाँव में पहुँचे और एक ब्राह्मण के घर ठहर गए। गाँव के पास एक राक्षस रहता था। गाँव के लोगों को प्रतिदिन एक गाड़ी में भरकर बहुत सा खाना राक्षस तक पहुंचाना पड़ता था। राक्षस गाड़ी में भरे खाने के साथ साथ बैलों और गाड़ीवान को भी मारकर खा जाता था। गाँव वाले राक्षस से बहुत दुखी हो चुके थे। एक दिन उस ब्राह्मण के पुत्र की बारी गाड़ी लेकर राक्षस के पास जाने की आई। रात भर ब्राह्मण और ब्राह्मणी रोते रहे। पूछने पर उन्होंने बताया,
आज हमारा पुत्र राक्षस की भेंट चढ़ जाएगा। वह मारकर उसे खा जाएगा। हम क्या करें?
माता कुंती ने उन्हें सांत्वना देते हुए कहा, आप डरिए मत, मेरा पुत्र भीम बहुत वीर और साहसी है। आपके पुत्र के स्थान पर आज वह राक्षस के पास जाएगा। मुझे पूरा विश्वास है कि वह उस राक्षस को अवश्य मार डालेगा। बैलगाड़ी में मिठाई, फल, अनाज और तरह तरह के खाने का सामान लेकर भीम उस राक्षस के पास पहुँचे। भीम निडर और साहसी तो थे ही। वे बड़े मज़े से गाड़ी पर बैठे बैठे फल मिठाई खाने लगे। उन्हें इस तरह खाते देख राक्षस गुस्से से लाल हो गया। वह दहाड़ता हुआ बोला,
कौन है तू? भीम।
मिठाइयाँ खाते हुए भीम ने कहा, राक्षस का क्रोध और भड़क उठा। वह दांत पीसता हुआ बोला,
वहाँ क्या कर रहा है? इधर आ।
देखता नहीं, मैं खा रहा हूँ।
भीम ने शांत भाव से कहा। यह सुनते ही राक्षस गुस्से में भीम पर झपट पड़ा। भीम भी अपनी गदा उठाकर राक्षस पर टूट पड़े। राक्षस बहुत लंबा चौड़ा और ताकतवर था, पर भीम ने अपनी गदा से राक्षस की खूब पिटाई की। भीम ने राक्षस को धरती पर गिरा दिया और मार डाला। गांव वालों ने जब सामान से भरी गाड़ी पर भीम को सही सलामत आते देखा तो वे खुशी से नाच उठे। राक्षस के मारे जाने का समाचार सुनकर सब भीम की जय जयकार करने लगे। माता कुंती ने आगे बढ़कर भीम को गले से लगा लिया। उन्हें अपने पुत्र पर गर्व हो रहा था। आगे चलकर भीम ने साहस के और बड़े-बड़े काम किए।